ये जो वीडियो मैंने ऐड की है बारिश वाली, ये है सैटरडे की। सैटरडे वाले दिन मौसम बहुत ख़राब था, बहुत तेज़ बारिश आई थी, ओले पड़े थे और मौसम देखो ऐसा हो रखा था, ठंड बढ़ गई थी। तो मैंने कहा चलो आप लोगों के लिए ये क्लिप ऐड कर दूँ। देख सकते हो आप कितना ख़राब मौसम था।
Good morning friends, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की व्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है किचन से। दूध बॉईल कर रही थी, दीव का दूध ख़त्म हो गया तो एक पैकेट जस्ट यहीं बाज़ार से मंगाया है, तो इसी वजह से थोड़ा सा ही दूध बॉईल कर रही हूँ। अभी डेयरी थोड़ा सा ओपन हो जाएगी तो वहाँ से दूध आएगा। और सब्जियाँ जो है, बहुत सारी सब्जियाँ मैंने ली थी, बहुत सारी क्या मतलब बेसिक सब्जियाँ, टमाटर प्याज सबके पास होने चाहिए, तो वो ही ली थी, उसको अरेंज कर रही हूँ मैं। और ये धनिया है थोड़ा सा फ्री में मिल गया, इसको अभी काट के डब्बी में करके रखूँगी। एक गोभी ली है और ये देखो टमाटर, टमाटर सोच रही हूँ इसी में कर लूँ। टमाटर को भी धोना है मुझको, अच्छे से वॉश कर लूँगी। देन उसके बाद मटर तो इसी में रहने दूंगी और ये जो प्याज है ये इसमें कर लेती हूँ। तो ये बेसिक थोड़ी सी सब्जी ले ली है। अब देखती हूँ इसमें से क्या बनाती हूँ। आलू रखे हुए हैं या तो आलू की सब्जी बना लेती हूँ। आज संडे है तो सोच रही हूँ आलू पूड़ी बना लूँ। क्या कहते हैं आप लोग, बनाएं आलू पूड़ी? चलो यार बना ही लेते हैं, बहुत दिन हो गया है।
सो, आलू पूड़ी बनाने की तैयारी मैंने कर दी है, आप लोग देख ही सकते हो। चार पांच आलू लिए हैं मैंने, उनको अच्छे से वॉश कर कर के कुकर में डाल रही हूँ मैं। और आलू को हमेशा धो के इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि इस सीज़न में मिट्टी वाले आलू आ रहे हैं और बस साफ़ साफ़ आलू आने स्टार्ट हो जाएंगे अभी थोड़े टाइम में। तो यहाँ पे कुकर का ढक्कन भी मैंने थोड़ा सा धो के लगा दिया है और आलू बॉईल होने के लिए रख दिए है गैस पे। और यहाँ पर जो है टमाटर, जो मैंने बोला था कि मैं अच्छे से वॉश करूँगी, तो मैंने कहा चलो लगे हाथ कर दूँगी, फिर इस्तेमाल करूँगी तो फिर गीले गीले से ही रहेंगे। तो नीचे रख दिया ताकि पानी निकल जाए अच्छे से। और बर्तन वॉश कर लूँगी, बर्तन हो रहे हैं, रात के बर्तन हैं, सुबह कर नहीं पाई थी बट अब कर रही हूँ, टंकी के पानी से ही सारा काम कर रही हूँ मैं। और यहाँ पर जो विम बार है इसको कटोरी में थोड़ा सा घोल लूँगी ताकि बर्तन अच्छे से धुल जाए। और मैं ना बर्तन धोने लगी, फिर मुझे याद आया मैंने सिंक तो साफ़ किया ही नहीं, तो सिंक साफ़ कर रही हूँ। सिंक साफ़ करने का चूना जो है वो अलग बना रखा है मैंने, तो जो इससे बर्तन धोते हैं उससे नहीं साफ़ करती हूँ मैं। तो यहाँ पे फटाफट से बर्तन धुल जाएंगे। और अच्छी, जब मैं किचन में काम करती हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है कि साफ़ होनी चाहिए किचन, सिंक भी साफ़ होना चाहिए, तब उसके बाद मैं खाना बनाना स्टार्ट करती हूँ। गंदी किचन में मैं काम करना पसंद नहीं करती। अगर मुझे खाना नहीं बनाना होता तो मैं सोचती कि चलो थोड़ी देर में बर्तन धो लूँगी, बट अभी मुझे बनाना है खाना तो अभी मुझे बर्तन धोने हैं।
वरना थोड़ा सा कभी कभी हो ही जाता है कि सुबह के बर्तन दोपहर को धो लो, हो जाता है, हर किसी के साथ होता होगा ऐसा। कोई ऐसा नहीं है कि तुरंत खा, तुरंत खाओ, तुरंत बर्तन धो, ऐसा कोई रूल नहीं है। तो बर्तन धो लिए हैं मैंने और यहाँ पर जो बर्तन मैं रखती हूँ ना, वो तब तक रखे रहते हैं जब तक पानी सूख ना जाए, बट अभी किचन में काम करना है इसलिए क्लीन चाहिए, तो वो भी मैंने नीचे टोकरी में रख दिए हैं। तो ये तो हो गया क्लीन। आलू जो है बॉईल हो रहे हैं, मैंने कहा चलो बर्तन भी धुल गए हैं और आटा भी लगा लेती हूँ। तो थोड़ा सा आटा लिया है मैंने और इसके अंदर जो है अजवाइन डाल रही हूँ और साथ ही साथ डालूँगी थोड़ा सा नमक। हम वैसे भी नॉर्मल जब आटा रोटी के लिए भी गूंथती हूँ तब भी मैं उसमें नमक ज़रूर डालती हूँ और थोड़ा सा मोहन के लिए रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस छोटे से बर्तन में मैं धो धो रही हूँ, कैरी गूंद रही हूँ आटा। तो थोड़ा सा दिक्कत हुई मुझको, पहले तो मिला लूँ पहले इसको, पहले मैं पानी डालने वाली थी, फिर मैंने कहा यार इसको मिक्स तो कर लूँ अच्छे से, तो बस मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और अच्छे से आटे को गूंद लूँगी। और आटा गूंदते गूंदते मुझसे मतलब दिक्कत हो रही थी, इस वजह से जो है मैंने कैमरा मतलब ऑफ कर दिया था। तो देखो आटा गूंद गया है और साथ ही साथ मैंने धनिया पत्ती भी काट ली है बारीक बारीक। और इस तरीके से काट के ना ऐसे सील प्रूफ जो ढक्कन वगैरह लगा लो तो धनिया सूखता नहीं है। और आलू बॉईल हो चुके हैं, जब तक ये ठंडे होते हैं अंदर चलते हैं दिया के पास कमरे में देखते हैं वो मैडम क्या कर रही है अब।
तो डॉक्टर बन गई है ना? दिखाओ कैसे बनते हैं डॉक्टर। अरे अरे बाबा, कल तो तुम ब्यूटिशियन बनी हुई थी मेकअप किट के साथ अपनी, है ना? सबका मेकअप कर रही थी वो अपनी वो वाली किट के साथ। ये वाली इसकी है डॉक्टर सेट वाली किट, बहुत अच्छी लगती है मुझको ये वाली किट। इसको दिला के ना मैं अपने शौक भी पूरे कर लेती हूँ, है ना? क्या क्या है इसमें दिखाओ, दिखाओ सबको दिखाऊंगी क्या क्या है इसके अंदर। ये देखो सुई भी लगती है, इंजेक्शन भी है, और क्या है, डॉक्टर का चश्मा भी है। ये देखो पता नहीं क्या क्या चीजें हैं, कुछ तो हमको पता भी नहीं है। पट्टी भी थी, ये देखो बैंडेड भी है नकली। अरे वाह, ये तो मैंने देखा ही नहीं। सीजर भी है, सीजर। मतलब ऐसे खिलौने हैं जिससे बच्चों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। ये थर्मामीटर है, ये देखो प्यारा सा थर्मामीटर। अरे बेटा धुंध आ रहा है। हाँ ऐसे ऐसे, ये देखो सब आता है, सब आता है। जाते रहते हैं ना ये लोग, इस वजह से। ये देखो दांत निकालने का, ये देखो प्लाका छोटा सा, सब चीजें हैं। ये देखो खेल लो बाबू। दीहू को बहुत अच्छा लगता है इस तरीके के और थोड़ी सी एक्टिविटी भी हो जाती है बच्चे की। बच्चे का ना इस तरीके के खेल खेलने चाहिए। आजकल बच्चे मोबाइल में घुसे रहते हैं, इसलिए उनके लिए ये वाले छोटे छोटे मासूम से खेल खेलते रहना चाहिए। इसी वजह से मैं इसको दिला देती हूँ। हम लोग खेलते थे ऐसे खेल। उस टाइम डॉक्टर सेट नहीं होते थे, बट हम जुगाड़ करके खेलते थे, याद है मुझको अच्छे से। बहुत अच्छा लगता है मुझे इसको इस तरीके से देखती हूँ। और ये देखो, घर भी बना रखा है, स्कूल का पूरा एनवायरनमेंट बना रखा है इसने, लंच बॉक्स, बॉटल, सब कुछ। मज़ा आता है यार, ऐसे ही खेल तो मिस करते हैं, आजकल कोई नहीं खेलता ऐसे खेल।
सो, कढ़ाई जो है मैंने गैस पे रख दी है, उसके अंदर मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला था जो कि गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने हींग डाली है और थोड़ा सा जीरा डाला है। जब ये दोनों चीज़ें हो जाएँगी हो जाएँगी मतलब कि जब ये दोनों चीज़ें ब्राउन हो जाएँगी, भुन जाएँगी तो इसमें मैं डालूँगी एक टमाटर जो मैंने चॉप करके रखा हुआ है। इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद इसमें सारे मसाले डालूँगी। मसाले यानी कि नमक, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक थोड़ा हल्का ही डालूँगी क्योंकि आप लोगों को पता ही है आटे में भी इस्तेमाल किया है मैंने। और फिर ज़्यादा हो जाए तो फिर क्या होता है, आपको पता ही है, ज़्यादा हो जाए तो नहीं चलता, कम हो जाए तो ऊपर से डाला जा सकता है, तो इसलिए कम ही डालूँगी। और हींग जीरे से छौंको या टमाटर से छौंको, सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, आपको पता ही है। आलू की सब्ज़ी तो वैसे भी कुछ भी समझ में ना आए तो आलू की सब्ज़ी तो सदाबहार है। आलू तो बना ही लो, आलू सबके घर में ज़रूर मिलता होगा, आलू तो सबका ही फेवरेट होता है। हाँ कभी कभी बोर हो जाते हैं आलू आलू खा के, बट कभी कभी मन करता है कि आलू की चटपटी सब्ज़ी खा लो। सूखी सब्ज़ी भी अच्छी लगती है, रसे वाली भी अच्छी लगती है। तो आज तो मैं रसे वाली बना रही हूँ, पूड़ी के साथ वो ही अच्छी लगती है। और नमक मिर्च थोड़ा कम ही डालती हूँ क्योंकि दो दो सब्जियाँ मेरे से नहीं बनती हैं अलग अलग, तो इस वजह से दिया भी यही खा लेती है, मैं भी यही खा लेती हूँ। तो सब्ज़ी को थोड़ी देर के लिए मैंने आ, मसाले डालने के बाद ढक ढक कर छोड़ दिया था। तो अभी टमाटर मैंने देखे हुए नहीं है खोल के, तो इसको थोड़ी देर ऐसे खोल के पकाऊंगी। तो आप ये देख सकते हो थोड़ी देर मैंने ऐसे ही पकाया तो टमाटर मेरे गल चुके हैं। इसके अंदर जो है मैं डाल दूँगी अपने आलू, जो कि मैंने उबाल के काट के रखे हुए थे। अच्छे से मिक्स करूँगी इसको ताकि जो मसाला है आलू पे चढ़ जाए, आलू में टेस्ट आ जाए, आलू फीके ना लगे। बस यही मोटिव होता है सबका सब्ज़ी बनाने का कि आलू फीके ना लगे या कोई भी सब्ज़ी हो वो फीके ना लगे, सब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो रेशे वाली बना रही हूँ तो पानी ऐड करूँगी और पानी आप अपने अकॉर्डिंग इस्तेमाल करिएगा।
मुझे थोड़ी सी गीली थोड़ी सी सूखी सब्ज़ी अच्छी लगती है, बट इसमें थोड़ा पानी और ऐड करूँगी क्योंकि अभी पकाऊँगी भी तो और कम हो जाएगा पकाने पे भी। और दूसरी साइड आप देख सकते हो मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, तेल भी गर्म हो रहा है साइड में, सब्ज़ी भी हो रही है और साथ ही साथ मैं दिया के लिए एक कचौड़ी बनाऊँगी। पता नहीं वो सब्ज़ी के साथ खाए ना खाए, तो यहाँ पर मैंने एक आलू जो बचा लिया तो उसकी सिर्फ नमक से पिट्ठी बना के उसके लिए एक कचौड़ी बना दी है मैंने। एक ही बना रही हूँ, पता है मुझे नहीं खाती है वो, बट दिल नहीं मानता ना, तो दोनों तरीके इस्तेमाल कर लूँगी, सब्ज़ी से भी खिला के देखूँगी और ऐसे भी खिला लूँगी, तो तसल्ली सी हो जाएगी। तो बस यहाँ पर जो है मैं बना रही हूँ अपनी कचौड़ी और उसके बाद अपने लिए चार पूड़ी बना लूँगी, हो जाएगा मेरा नाश्ता। और बहुत टाइम बाद मैं बना रही हूँ इस तरीके का खाना। तो सब्ज़ी यहाँ पर आप देख सकते हो हो चुकी है और इस पर मैं डाल दूँगी धनिया पत्ती। धनिया टेस्टी लगता है, धनिया से टेस्ट दुगना हो जाता है, ये सभी जानते हैं। और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अभी मैंने गैस बंद नहीं करी है, बस ऐसे ही चला दूँ, फिर उसके बाद गैस को मैं बंद कर दूँगी। तो आप लोग भी खा लीजिए। सो नाश्ता वाश्ता बनाने के बाद नहा धोकर ऊपर आ गई हूँ टॉवल्स वगैरह डालने के लिए अपने। और छत पे इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि नीचे फिर आओ जाओ ना, फिर टंगे रहते हैं कपड़े, अच्छे नहीं लगते हैं। तो आ चुकी हूँ मैं ऊपर और ऊपर आके व्यू को देखो, शैतानी सूझने लगती है। मुझे एक ने कमेंट किया था कि रेलिंग पे चढ़ती है, तो मैं आपको बताऊँ अकेले वो कभी भी नहीं आती है, कभी नहीं छोड़ती अकेले। मैं आती हूँ तो मेरे आगे आगे या मेरे पीछे पीछे आ ही जाती है, अकेले नहीं छोड़ती। थैंक यू सो मच, आप दीयू की इतनी केयर करते हो, अच्छा लगा मुझे कमेंट। ये वाले कमेंट जो होते हैं ना, केयर वाले होते हैं, केयर, इससे पता चलता है कि आप लोग कितनी केयर करते हो हमारी। तो बस यहाँ पर दीयू के हल्के हल्के से जो गीले रह गए थे वो मैंने पजामे भी टांग दिए हैं, ये रात को पहनने के हैं इसके। तो बस, और यहाँ पे मैं ना रस्सी देख रही थी, रस्सी पूरी टूट गई है ये, तो देख रही थी, जुगाड़ कर रही थी कि कहीं इसको बांध दूँ, कील मिल जाए, क्योंकि जहाँ बंधी हुई थी वहाँ तो बंध नहीं सकती क्योंकि बीच में से टूट गई है रस्सी और फिर दिक्कत होती है। वैसे बंधी हुई है रखी रस्सी, लेकिन दिक्कत होती है ज़्यादा कपड़े अगर डालने हो कभी तो। तो यहाँ पर जो है बस मैंने टिका दी है, और टिका नहीं लेकिन ये गिर गया डंडा, ये देखो इस तरीके से।
तो यहाँ पर देखो सीमा ने बनाए हैं ये मैदे के पापड़, टूट गए ना निकालते निकालते। और ये संतरे के छिलके सुखा रहे हैं, पता नहीं क्यों क्यों सिखा रहे हो तुम?
वो बनाएँगे इससे।
क्या
स्क्रब।
स्क्रब बनाएँगे ये? वहाँ पे भी सूख रहे हैं। ये भी संतरे के हैं?
नहीं, इसकी सब्ज़ी बनती है।
फिर क्या है ये?
इसका नाम नहीं पता मुझे।
ये कौन सुखा रहा है?
ताई।
ये इसकी ताई सुखा रही है राखी की।
मैंने।
आ इधर आ जा दियो। आ जा राखी।
आजा।
देखो मैं राखी को प्यार करूँगी।
हम जा रहे हैं।
गोदी लूँगी राखी को। तो महँगी हो गई।
कितने सारे पेड़ लगा रखे हाँ
तो हेलो फ्रेंड्स बहुत देर बाद मैं मिल रही हूँ, बिल्कुल लास्ट में मिल रही हूँ व्लॉग के, और धूप बहुत तेज है। मैं अपने आप को कैमरे में देख नहीं पा रही, फिर भी शूट कर रही हूँ। थक गई थी को गोदी में लेके खेल रही थी उसके साथ। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे बताना ज़रूर। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, और अच्छा लगे तो कमेंट करके बता देना। फ़र्स्ट टाइम चैनल पे जो आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल का बटन प्रेस कीजिए और ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। और यहाँ पर मैच हो रहे हैं, बहुत अच्छे लेवल पे हो रहे हैं। अभी हम जाएँगे मम्मी के घर देखेंगे। सच में थक गई ऊपर आके ना, सांस फूल रही है मेरी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और जितने लोगों ने मुझे ईमेल किए है ना, उनको मैं देखती हूँ, आज रिप्लाई करती हूँ। कुछ को मैं कर चुकी हूँ, कुछ को रह रहे हैं, तो आज मैं करूँगी रिप्लाई सबको आराम से बैठ के फुर्सत में, क्योंकि कल के लिए मैं वीडियो आज ही बना लूँगी तो मैं फ्री हो जाऊँगी, है ना। दियो बाय करो, बाय, टेक केयर। और राखी मेरे साथ छत पे आई हुई है, राखी भी बाय करेगी आज। ये रही राखी।
बाय।
राखी का कल लास्ट पेपर है, है ना, समझ लो पेपर खत्म ही हो गया, क्योंकि कल ड्राइंग का पेपर है, ड्राइंग का पेपर में कुछ करना ही नहीं होता, तो समझ लो लास्ट पेपर है।
दो तारीख को।
देखिए शिवम बुला रहा है। तो चलो बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा, अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा और बच्चों का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। Bye bye.